जय संविधान, जय भीम, महात्मा गांधी की जय। दी Public India में आपका हार्दिक स्वागत है। आज जिस विषय को मैं छेड़ने जा रहा हूँ, जो मुझे सबसे ज़्यादा व्यथित करती है, परेशान करती है, बहत्तर साल की उम्र में मैंने अपने बचपन से जिस एकजुट हिंदुस्तान को देखा है, भारतवर्ष को देखा है, धर्म और जाति का इतना विभेद नहीं देखा है, जो पिछले दस साल से देखकर मैं व्यथित हूँ। मुझे इस बात की चिंता है कि ये वो देश जिसने आज़ादी के लड़ाई में मिलजुल कर अंग्रेज़ों का सामना किया, पहले साठ पैंसठ साल एकजुट होकर विदेशी आक्रमणों में एकजुट होकर सामना किया, इस देश को पिछले दस साल के अंदर जिस धार्मिक विद्वेष में फंसा दिया गया है, हर मुद्दे को धर्म पे लाकर छोड़ दिया जाता है, चाहे वो सिखों का मसला हो, आदिवासियों का मसला हो, दलितों का मसला हो, पीडीए का मसला हो, ओबीसी का मसला हो, या मुसलमानों का मसला हो, या क्रिश्चियंस का मसला हो, हर चीज़ को धार्मिक चश्मे से देखने की जो प्रक्रिया शुरू हो गई है, मैं इससे बहुत ज़्यादा व्यथित हूँ, क्योंकि इससे मेरा देश कमज़ोर हो रहा है। मैं अपने देश को कमज़ोर होते हुए इस उम्र में मेरे को परेशानी हो रही है। एक घटना हुई अयोध्या के अंदर। अयोध्या के अंदर एक बच्ची का, वो बच्ची प्रेग्नेंट हो गई। उस बच्ची का मानी बात है कि अगर प्रेग्नेंट हुई तो किसी न किसी ने या तो दोस्ती करके उसे प्रेग्नेंट किया या उसके ऊपर कोई जबरन काम हुआ जिसकी वजह से वो प्रेग्नेंट हुई। बच्ची पीड़ित है, बच्ची के साथ पूरे देश की संवेदनाएँ हैं। किस धर्म की है, किस जात की है, वो उतना महत्वपूर्ण मुद्दा नहीं है। असली मुद्दा यह है कि देश को देश की हर उस बेटी और महिला के साथ खड़े होने की आवश्यकता है जिसका शारीरिक और मानसिक शोषण हुआ है। पिछले दो दिन से सारे गोदी मीडिया के अंदर इस चीज़ को बहुत ज़्यादा डिस्कस किया जा रहा है, देश के असली मुद्दों से ध्यान हटाया जा रहा है। यह भी असली मुद्दा है, यह भी बड़ा मुद्दा है।
लेकिन सारा समय इस बात पे ध्यान दिया जा रहा है, इस बात पे ज़ोर दिया जा रहा है कि जिसको आरोपी बताया जा रहा है, वो मुसलमान है और वो समाजवादी पार्टी का एक बड़ा नेता है। और जो पीड़िता है, वो हिंदू समाज की लड़की है और एक पिछड़े समाज की लड़की है। अच्छा उसको आरोपी बताकर उस पे अखिलेश यादव को घसीटा जा रहा है, क्योंकि वो समाजवादी पार्टी का नेता है। उसमें अवधेश प्रसाद को घसीटा जा रहा है कि अवधेश प्रसाद के साथ उसकी फ़ोटो है, क्योंकि अयोध्या में अयोध्या में अवधेश प्रसाद जी ने भारतीय जनता पार्टी के लल्लू सिंह को चुनाव हरा दिया है। और इसकी पीड़ा भारतीय जनता पार्टी को नेचुरल है कि बहुत ज़्यादा है कि लल्लू सिंह जो पहले भी सांसद रहे और भारतीय जनता पार्टी का अगर हिंदुस्तान के अंदर सबसे मज़बूत गढ़ भारतीय जनता पार्टी सोचती थी तो वो अयोध्या को सोचती थी, बल्कि यहाँ तक सोचती थी कि अयोध्या के अंदर से माननीय मोदी जी इलेक्शन लड़ जाएँ, बनारस से न लड़ें, अगर वो लड़ गए होते और अवधेश प्रसाद ने उनको हरा दिया होता तो भारत का इतिहास ही बदल गया होता, वर्तमान भी बदला गया होता, बदल गया होता और भविष्य भी बदल गया होता। खैर चलिए, वो नहीं हुआ। अवधेश प्रसाद ने लल्लू सिंह को हरा दिया। अच्छा, पार्लियामेंट के अंदर अखिलेश ने और राहुल ने अवधेश प्रसाद को जिस प्रकार से सम्मान दिया, जिस प्रकार से फ्रंट सीट पे उनको बगल में बिठाया और अवधेश प्रसाद को अयोध्या का राजा कहा, अवध ईश, अवधीश, अवधेश। अब ये बात भारतीय जनता पार्टी के घाव पे नमक के समान है, वो तिलमिला गई और परेशान हो गई। और अयोध्या के अंदर ये दुर्भाग्यपूर्ण नृशंस कार्य हुआ कि एक बिटिया प्रेग्नेंट हो गई और समाजवादी पार्टी को उसमें पूरी तरह से घसीटा गया। जैसे आपको याद ही होगा, तीन दिन पहले विधानसभा के अंदर योगी आदित्यनाथ एक लखनऊ में घटी घटना के वर्णन कर रहे थे, जहाँ पे मोटरसाइकिल में एक लड़का लड़की जा रहे हैं और पंद्रह बीस लोग उसको चारों तरफ़ से घेरते हैं, उसके बाद पानी उछालते हैं, लड़की को मोटरसाइकिल से गिरा लेते हैं, अभद्र व्यवहार होता है। लेकिन जब विधानसभा में उस दुर्भाग्यपूर्ण घटना की विवेचना करके विश्लेषण प्रस्तुत कर रहे हैं मुख्यमंत्री महोदय, और उसमें से कई लोगों को अरेस्ट भी किया जा चुका है। अब तो थाने के अंदर बारह चौदह लोगों की फ़ोटो भी दिख रही है। लेकिन विधानसभा के अंदर जब मुख्यमंत्री बोलते हैं तो केवल दो नाम लेते हैं, एक एक मुसलमान का और एक यादव का। मतलब यह कि जो भी अल्पसंख्यकों के साथ खड़े होने की बात करेगा, क्रिश्चियनों के, सिखों के या मुसलमानों को, उनको भी उसी श्रेणी में डाल दिया जाएगा जो पिछले दस साल से हो रहा है। एंटी नेशनल हैं, खालिस्तानी हैं, पाकिस्तानी हैं, विदेशी हैं, पता नहीं क्या क्या हैं, और असली सनातनियों को भी उसमें घसीट लिया जाता है। तो दो लोगों का नाम लिया गया, लेकिन बाकी जो लोग थे जब उनका, और वो अरेस्टेड हैं, मैंने मुख्यमंत्री के संज्ञान में होगा, पूरा लिस्ट में नाम होगा, लेकिन नाम दो लिए क्योंकि यादव और मुसलमान को समझते हैं कि वो समाजवादी पार्टी के समर्थक हैं। अब ये क्यों समझते हैं मुझे नहीं पता। ब्राह्मण भी समाजवादी पार्टी के समर्थक हैं, माता प्रसाद पांडे इटवा से कई बार के विधायक हैं और लीडर अपोजिशन है। अवधेश प्रसाद पासी समाज से आते हैं और लीडर हैं। बिहार के अंदर जो कुशवाहा साहब हैं वो लीडर ऑफ़ आरजेडी हैं, जबकि वो कुशवाहा समाज से आते हैं, वो यादव नहीं है, मुसलमान नहीं है। और उस भीड़ के अंदर जो लखनऊ में घटना घटी है उसमें एक व्यक्ति है जो कि भारतीय जनता पार्टी का मंडल अध्यक्ष है, उसका नाम नहीं लेते और वो अपने फेसबुक प्रोफ़ाइल में अपने को कट्टर हिंदू कहता है। उसका नाम नहीं लेते क्योंकि उसका सरनेम गुप्ता है और गुप्ता भारतीय जनता पार्टी के समर्थक हैं, तो गुप्ता और ब्राह्मण ठाकुर और बनियों का नाम कैसे लें, ऐसा वो मानते हैं, जबकि ऐसा है नहीं। जो सवर्ण है वो भी काफी हद तक बेरोजगारी से परेशान है, महँगाई से परेशान है, देश की समस्याओं से परेशान है, रोज टूटते हुए पुलों से परेशान है, सड़कों से परेशान है, पार्लियामेंट को चूने से परेशान है, राम मंदिर के चूने से परेशान है। तो सवर्ण भी नाराज हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी का मानना है कि नहीं, भारत ब्राह्मण ठाकुर और बनिया तो उनकी जेब में पड़े हैं, करीब 20 परसेंट वोट उनकी जेब में है, उसको कोई हिला नहीं सकता, जबकि वो गलत फहमी में है। आईआईटी बीएचयू के अंदर जो बलात्कार की घटना हुई थी वो तीनों कार्यकर्ता भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता थे। सीसीटीवी में उनकी फ़ोटो आ चुकी थी, लेकिन वो अरेस्ट नहीं हुए। उस घटना के बाद वो मध्य प्रदेश जाके भारतीय जनता पार्टी की कन्वेसिंग कर रहे थे। बाद में जब बहुत ज़्यादा दबाव बढ़ा तो उनको अरेस्ट किया गया और वो सब भारतीय जनता पार्टी के न केवल नेता थे बल्कि उनके माननीय मोदी जी, अमित शाह जी और बड़े बड़े नेताओं के साथ फ़ोटो थी। और अगर वो न पकड़े गए होते या अभी भी पकड़ने के बावजूद कल उनको विधानसभा का टिकट दे दिया जाए, लोकसभा का टिकट दे दिया जाए, क्योंकि एक ऐसा भारतीय जनता पार्टी के हिसाब से आईआईटी बीएचयू जहाँ से मैं भी पढ़ा हूँ, जो ये कांड हुआ है उसको नहीं, उन्नाव के कांड को नहीं, लखीमपुर के कांड को नहीं, हाथरस के कांड को नहीं, बिजनौर के कांड को नहीं, क्योंकि वहाँ मुसलमान कोई इन्वॉल्व नहीं, यहाँ मुसलमान का नाम लगा दिया गया। खैर, अगर वो मुसलमान है या हिंदू है या किसी धर्म जाति का है, अगर दोषी है तो obviously he should be punished और फास्ट ट्रैक कोर्ट बने, दस दिन के अंदर उसको दंड दिया जाए। तो अभी तक ये नैरेटिव चल रहा था कि एक सपा नेता, एक मुसलमान नेता ने एक पिछड़े वर्ग की लड़की का बलात्कार किया, दो महीने तक किया, फिर वो प्रेग्नेंट हो गई। अब एक ही, एक मीडिया हाउस ने ही उस परिवार के लोगों से, जो कि मोइन खान जो आरोपी है, उसके परिवार से भेंट की आज तक ने। ये आज तक की रिपोर्ट है, मेरी रिपोर्ट नहीं है, मैंने जो देखा है, सुना है, वो आपको बता रहा हूँ। तो मोइन खान का परिवार ये कहता था कि मोइन खान की एक बेकरी थी, है, अब थी, क्योंकि वो तोड़ दी गई, बुलडोजर ने तोड़ दिया उसको, तो रोजी रोटी तो चली गई। उस बेकरी के अंदर एक राजू नाम का लड़का, 20 वर्षीय राजू नाम का लड़का जो सुल्तानपुर का रहने वाला था, वो नौकर का काम करता था, वो बेकरी में काम करता था। मोइन खान का नौकर था। और इस मोइन खान का जो लड़की जिसके साथ बलात्कार कथा तथा कथित बलात्कार या जो भी हुआ है, वो जो प्रेग्नेंट हुई है, उसके साथ दोस्ताना संबंध थे। और ये बात जो राजू आरोपी है, ये आज तक की रिपोर्ट बताती है कि वो राजू भी उसको स्वीकार करता है कि हाँ मेरे संबंध थे। मोइन खान सत्तर साल की उम्र, बड़ी उम्र के व्यक्ति हैं। अब अखिलेश यादव एक डिमांड कर रहे हैं, पवन पांडे जो अयोध्या के नेता हैं समाजवादी पार्टी के, वो एक डिमांड कर रहे हैं जो जेन्युइन डिमांड है। डिमांड करने का मतलब ये नहीं है कि आप ये कह रहे हैं कि जो आरोपी है, जो भी आरोपी है उसको छोड़ दिया जाए या उस पर कड़ाई न बरती जाए। वो ये कह रहे हैं कि जब राजू ये कह रहा है, और राजू ने जो परिवार ने मोइन खान के बताया, राजू ये कह रहा है कि इसमें चाचा मोइन का कोई लेना देना नहीं है, ये मैं हूँ, मैं मैं दोस्त हूँ उसका, लड़की का। और समाजवादी पार्टी के नेता पवन पांडे और अखिलेश यादव कह रहे हैं कि डीएनए टेस्ट करा लिया जाए मोइन खान का और उस लड़के या राजू का, और डीएनए से पता चल जाएगा कि वो लड़की प्रेग्नेंट किसने की। अगर मोइन खान की तो मोइन खान को कठोरतम whatever is possible under the law उसको दंड दिया जाए। और अगर रोज राजू के साथ दोस्ताना संबंध की वजह से वो प्रेग्नेंट हुई और कोई जबरन उसके साथ काम नहीं हुआ तो राजू और उसकी शादी करा दी जाए। अगर अगर I don't know what is true.
और ये डिमांड मुझे एज ए टीचर मुझे ठीक लगती है, एज ए न्यायप्रिय नागरिक भारतवर्ष का मुझे ठीक लगती है। अब किसी को भी पकड़ लीजिए, उसके घर को तोड़ दीजिए, कहिए कि इसने बलात्कार किया, बिना ये जाँच किए कि वो आदमी के क्या उसमें रोल है या नहीं है, और फिर उसका इनकाउंटर कर दीजिए, फिर उसको मार दीजिए, सारे सबूत मिटा दीजिए। तो मेरे ख्याल से ये देश के लोकतंत्र संविधान के अनुरूप प्रक्रिया नहीं है और इसकी समर्थन नहीं किया जाना चाहिए। दंड मिले, लेकिन डीएनए टेस्ट के बाद। परिवार यह भी कहता है कि नार्को टेस्ट करा लीजिए आप, मोइन खान का भी करा लीजिए, राजू का भी करा लीजिए और लड़की के परिवार का भी करा लीजिए, इसमें भी मुझे कोई गलती नजर नहीं आती। भाई अगर वो दोषी के या आरोपी के परिवार के लोग कह रहे हैं कि नार्को टेस्ट हमारे आरोपी का भी करा लीजिए, राजू का भी करा लीजिए, लड़की के परिवार का भी करा लीजिए, तो उसमें परेशानी क्या है? अब केवल मुद्दा यह रह जाता है कि जो पीड़िता का परिवार है वो क्यों आरोप लगा रहा है मोइन खान पे। अब इसके दो कारण हो सकते हैं। एक कारण यह हो सकता है कि वास्तविकता में मोइन खान दोषी हो, और यह भी हो सकता है कि क्योंकि मोइन खान मुसलमान हैं, क्योंकि वो एक नैरेटिव में फिट होते हैं, इसलिए उस परिवार से, पीड़िता परिवार से इसलिए आरोप लगवाया जा रहा है कि जिससे पोलराइजेशन हो जाए, अयोध्या की हार का बदला लिया जा सके, अवधेश प्रसाद और अखिलेश यादव को बदनाम किया जा सके, समाजवादी पार्टी को बदनाम किया जा सके, अपना फायदा उठा लिया जाए और परिवार से कहा जाए कि तुम्हें जो भी, मैं I am just guessing, I am not alleging, तुम्हें इतना पैसा देंगे या तुमको राजनीतिक रूप से वो कर देंगे या तुम्हें नौकरी दिला देंगे, व्हाटएवर। तो सत्यता की जानने की आवश्यकता है। देश को हिंदू मुसलमान के नैरेटिव में एक आपदा में अवसर की तरह ढूँढने की आवश्यकता नहीं है। आवश्यकता इस बात की है कि उस बिटिया को न्याय मिले। अगर राजू से उसके संबंध थे और राजू इसको स्वीकार कर रहा है, लड़की भी कल स्वीकार करती है, नार्को टेस्ट होता है, डीएनए टेस्ट होता है, पता चल जाता है, तो मोइन खान को छोड़ दिया जाए। लेकिन उसकी तो बेकरी तोड़ दी गई, बुलडोजर से खत्म कर दिया उसका, तो दो कई लोगों की नौकरियाँ उसमें खा गए। तो ये जो <coughs> किसी को आरोपी बताकर उसका मकान तोड़ देना, उसकी रोजी रोटी को खत्म कर देना, उसको समाज में बदनाम करना, क्योंकि मोइन खान के पत्नी का कहना है, उसके परिवार के लोगों का कहना है उसके घर की बच्चियाँ भी स्कूल नहीं जा पा रही हैं। ऑब्वियसली ऐसा हो रहा होगा क्योंकि समाज के अंदर ये घृणा पैदा कर दी गई है मुसलमानों के प्रति, और अब तो उस स्पेशली उस परिवार के प्रति, जो उचित नहीं है। हिंदू या मुसलमान हो, जब तक कोई आदमी दोषी ना हो तब तक उसके परिवार को इस प्रकार से दंड देना मुझे उचित नहीं लगता। अब आपको किसी को लगता हो तो I don't know.
तो चाहे वो लखनऊ की घटना हो, चाहे वो अयोध्या की घटना हो, उसमें हिंदू मुसलमान का एंगल ढूंढना, उसमें यादवों को दोषी बताना, उसमें पासी समाज को दोषी बताना, क्योंकि इस बार जो दलित वर्ग के लोग हैं उन्होंने ज्यादातर समाजवादी पार्टी को वोट दिया है, तो दलित वर्ग को भी आरोपित बनाना, यादवों को आरोपित बनाना, मुसलमानों को आरोपित बनाना, अभी कितना ज्यादा लाभ भारतीय जनता पार्टी को करेगा इसका तो मुझे कोई अंदाजा नहीं है। राजनीति के बारे में मैं नहीं जानता, I don't view things from the political angle, लेकिन देश के अनुसार ये गलत है, ये समाज के अनुसार गलत है, ये नीतियों के अनुसार गलत है, ये हमारी परंपराओं के अनुसार गलत है, क्योंकि हमारा कानून ये कहता है कि एक निर्दोष को सजा न मिले चाहे सौ दोषी छूट जाएं। और यहां तो डीएनए टेस्ट से जब पता चल सकता है कि दोषी कौन है, तो डीएनए टेस्ट और नार्को टेस्ट से अस्वीकार कर देना और उसको स्वीकार न करना कितना औचित्यपूर्ण है, ये आप निर्णय लीजिए और देखते हैं कि सरकार इसके लिए मानती है कि नहीं। और सरकार का उद्देश्य दोषी को ढूंढना है या इसको हिंदू मुसलमान नैरेटिव में बनाकर इसको देश को और कमजोर करना है। मैं इंटरेस्टेड केवल इस बात से हूं, दोषियों को दंड मिले, निर्दोष को दंड न मिले और देश को राजनीतिक लाभों के लाभ और फायदे के लिए हिंदू मुसलमान में न तोड़ा जाए। जय संविधान, नमस्कार, धन्यवाद और प्रणाम।